क्या आपके पैर की एड़ी में भी दर्द होता है या फिर आप जब भी सुबह उठते ही ज़मीन पे अपना पैर रखते हैं तो आपको एक बहुत तेज़ दर्द होता है अपनी पैर की एड़ी में, जो कि जैसे जैसे दिन बढ़ता है वो कम होने लग जाता है।
तो ये हो
हो सकता है कि आपको Plantar fasciitis की प्रॉब्लम।
हो।
नमस्ते, मेरा नाम है डॉक्टर श्रेया और आज हम जानेंगे कि ये जो Plantar fasciitis कंडीशन होती है ये क्यों होती है, कैसे होती है, इसके लक्षण क्या हैं और इसका इलाज किस तरीके से होता है। तो Plantar fasciitis दोस्तों एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जो आपकी पैर की एड़ी होती है वहाँ पे इन्फ्लेमेशन, जिसको हम आम भाषा में सूजन कह देते हैं, वो हो जाती है। और इसी इन्फ्लेमेशन की वजह से जब भी आप अपना पैर ज़मीन पे रखेंगे थोड़े टाइम बैठने के बाद ही, तो आपको बहुत तेज़ दर्द महसूस होता है। अब Plantar fasciitis में मैंने आपको बताया कि जो प्लांटर फेशिया है उसका इन्फ्लेमेशन हो जाता है। अब थोड़ा सा मैं आपको प्लांटर फेशिया के बारे में बता देती हूँ। तो प्लांटर फेशिया को आप एक रबड़ जैसा स्ट्रक्चर समझ सकते हैं जो कि आपकी पैर की एड़ी से शुरू होता है और आपके पैर की जो उंगलियाँ होती हैं वहाँ तक ये जाता है। जब इस प्लांटर फेशिया के एड़ी वाले हिस्से में, जहाँ जिस जगह से ये एड़ी से जुड़ता है वहाँ पे दिक्कत आ जाती है, उसी वजह से हमें ये बीमारी हो जाती है जिसको हम Plantar fasciitis कहते हैं। अब बात करते हैं इसके लक्षणों की। तो सबसे पहला तो यही होगा कि आपको एड़ी में बहुत तेज़ दर्द होगा। हो सकता है आपके पैर में जो एड़ी का हिस्सा है वहाँ पे आपको सूजन भी देखने को मिले और वहाँ का जो हिस्सा है वो बाकी पैर से थोड़ा गर्म भी हो। दूसरा, जब आप चलेंगे तो आपको चलने में बहुत दर्द होगा और जब आप बहुत देर बैठ के उठेंगे ना, जैसे ही आप अपनी एड़ी को ज़मीन पे रखेंगे तो आपको एकदम से बहुत तेज़ दर्द महसूस होगा जो धीरे-धीरे कम हो जाएगा। अब इस दर्द के होने के कुछ मुख्य कारण होते हैं जो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहला तो ये, जैसे कुछ लोगों का बहुत देर का खड़े होने का काम होता है, ज़्यादातर जो हाउसवाइफ्स होती हैं क्योंकि उनको किचन में बहुत टाइम व्यतीत करना पड़ता है, या फिर नर्सेस, इनके अंदर ये बीमारी ज़्यादा देखने को मिलती है बाकी लोगों के मुकाबले। बट अगर आपका कोई ऐसा काम है जिसमें आपको ज़्यादा देर तक खड़े रहना पड़ता है तो उसमें आपको ये बीमारी हो सकती है। दूसरा, अगर आपका वेट ज़्यादा है तो उस वजह से भी पैरों पे जोर पड़ता है और ये बीमारी आपको हो सकती है। इसके अलावा गलत तरीके का फुटवेयर पहनना, गलत तरीके से चलना, पैरों को आड़ा टेढ़ा रख के चलना, बहुत ज़्यादा भागना या बहुत ज़्यादा देर तक खड़े रहना, इन सारी चीज़ों की वजह से आपको ये जो बीमारी है ये देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं कि इस बीमारी का इलाज क्या होता है। तो देखिए, ये जो बीमारी है ये बेसिकली आपके लाइफस्टाइल की वजह से ही आ रही है। तो इसमें दो मुख्य चीज़ें हो सकती हैं। पहला तो आप फिजियोथेरेपी के लिए जाइए और दूसरा आप थोड़ा लाइफस्टाइल चेंजेस करिए। देखिए, फिजियोथेरेपी में क्या होगा कि वो आपको मशीन लगाएंगे, टेंस, अल्ट्रासाउंड वगैरह की, उससे भी आपका जो ये इन्फ्लेमेशन है, जो सूजन है और जो दर्द है उसमें कमी आएगी। दूसरी एक थेरेपी होती है कॉन्ट्रास्ट बाथ थेरेपी, जिसमें गर्म और ठंडे पानी में आपको अपना पैर डाल के रखना होता है। वो एक थेरेपी होती है जो आप कर सकते हैं घर पे भी। उसके अलावा कुछ एक्सरसाइजेज होती हैं, कुछ स्ट्रेचिंग्स होती हैं आपके प्लांटर फेशिया की, जो मैंने आपको स्ट्रक्चर बताया था उसकी, उससे भी इसमें काफ़ी आराम देखने को मिलता है।
तो ये तो हो गई फिजियोथेरेपी की बात। उसके अलावा आप पेन किलर वगैरह ले सकते हैं, पर उससे क्या होगा ना, आपका जो दर्द है वो सिर्फ दबेगा बट ठीक नहीं होगा। दूसरा आपका आता है थोड़े लाइफस्टाइल चेंजेस, जैसे कि हाउसवाइफ्स हैं, उनको बहुत देर देर तक खड़े रह के वो रसोई में काम करती हैं, तो वो थोड़ा बीच में ब्रेक ले लें। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आप वज़न को कम करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली उससे पैरों पर ही ज़्यादा जोर पड़ेगा और आपका वज़न कम होगा तो पैरों पर उतना जोर नहीं पड़ेगा। आप ये देखिए कि जो आपकी फुटवेयर है, जो आप चप्पल पहनते हैं नॉर्मल घर में भी या जब आप ऑफिस जाते हैं, वो बिल्कुल आपके सही नाप की हो और सही साइज़ की हो। आपका जो फुटवेयर है वो बिल्कुल कंफर्टेबल होना चाहिए, उसको पहन के आपको बहुत आरामदायक महसूस होना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए उसको पहनने से। और जो लास्ट पॉइंट है कि जो आपका चलने का तरीका है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। कुछ लोग पैरों को बहुत अंदर की तरफ जोर डाल के या फिर बाहर की तरफ जोर डाल के चलते हैं, तो हमें उस तरीके से नहीं चलना होता। प्रॉपर आपका जो पैर है वो सीधा पड़ना चाहिए। तो इन सब बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो ये जो बीमारी है ये ठीक हो जाती है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।